दोस्तों, अगर आपके घर में एसी है तो आपने एसी में कभी ना कभी गैस लीकेज की जो प्रॉब्लम होती है एसी में, वो जरूर झेली होगी। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपके घर में स्प्लिट एसी है तो स्प्लिट एसी में जो गैस लीकेज होती है किन पॉइंट्स पे होने के चांसेस जो है ज़्यादा होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। और अगर आप के एसी में जो है गैस लीकेज हो चुकी है और आप किसी मिस्त्री को बुला के उसमें गैस डलवा रहे हैं तो गैस डलवाने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना ताकि दोबारा से उसमें जो है गैस लीकेज ना हो जाए। क्योंकि ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ दोस्तों कि मैंने एक वीडियो में कमेंट पढ़ा, तो जिसने कमेंट किया था उसने बताया कि वो जो है अपने एसी में चार बार जो है गैस डलवा चुके हैं, उसके बावजूद फिर दोबारा से गैस लीकेज हो जाती है। ठीक है, उसने वीडियो में मतलब कि जो कमेंट में लिखा था कि जैसे जो टाइम होता है पाँच से छः दिन में जो है गैस लीकेज हो जाती है। तो आज मैं आपको टोटली बताऊंगा कि आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आपको भी ऐसी समस्या जो है दोबारा से ना झेलनी पड़े। क्योंकि दोस्तों ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आज के टाइम में जो है काम की जो नॉलेज होती है, अपने काम की जो नॉलेज होती है, जैसे एसी का काम करने वाले को जो नॉलेज होती है वो कम है और जो सीखने वाले ज़्यादा हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको जो है गैस एसी में डलवाने से पहले, मतलब एसी में गैस डलवाने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो एक छोटा सा सिंपल सा मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ दोस्तों। आपके जो एसी होता है दोस्तों उसके बेसिकली दो पार्ट होते हैं, एक इंडोर एक आउटडोर। ठीक है, और मैं इसको बेसिकली तीन पार्ट्स मानता हूँ कि एक इंडोर, एक आउटडोर और एक जो इंडोर से आउटडोर जो जाती है आपकी पाइप। ठीक है, तीसरा मैंने उसको माना है। ठीक है, तो बेसिकली आप इसको लीकेज को एक तरीके से आप एग्जांपल में ले सकते हैं कि मान लीजिए आपके पास एक साइकिल है या फिर एक मोटरसाइकिल है, ठीक है, कि उसमें आपका पंचर हो गया आपके टायर में। ठीक है, सेम केस यहाँ पे इंप्लीमेंट करते हैं, आप बिल्कुल इजीली आपको समझ जाओगे और फिर गलती नहीं करोगे। आप जब तक आप समझोगे नहीं तो क्या है कि फिर आप गलती पे गलती करते चले जाओगे। और अगर कोई सीखने वाला बंदा भी आता है तो, और मान लीजिए अगर आपके पास आपका एसी जो ठीक करने के लिए अगर आपका जो मिस्त्री आता है आपके पास, तो अगर वो इतनी नॉलेज नहीं है तो आप उसको पकड़ भी पाओगे, पकड़ भी लोगे कि आप उसको इतनी जो नॉलेज नहीं है। ठीक है, तो मैं अभी आपको बता रहा था कि साइकिल का और मोटरसाइकिल का मैंने आपको अभी एक एग्जांपल अभी दे रहा था कि मान लीजिए उसमें कहीं चलते चलते आपकी बाइक में या साइकिल में जो है पंचर हो जाता है। ठीक है, तो पंचर जो हो जाता है दोस्तों, तो अगर उसमें जो पंचर है, अगर वो मोटा पंचर हो गया है, एक बारीक पंचर होता है। एक बारीक पंचर का मतलब ये है कि हल्का सा पंचर इसमें कि बबल्स जो है काफ़ी देर में एक निकल रहा है, तो उसमें उस, उस केस में होगा क्या कि जो आपका जो टायर है, टायर में जो हवा है, तो उसको निकलने में हो सकता है कि वो एक दिन में निकले या फिर दो दिन भी लगा दे या तीन दिन लगा दे, अगर बिल्कुल माइनर हो रखा है तो। और मान लीजिए इन केस अगर उसमें जो है मोटा पंचर हो गया है तो फिर उसमें हो सकता है कि वो वो जो है आपकी हवा है एक घंटे में निकल जाए, दो घंटे में निकल जाए। सेम केस जो है आपका इम्प्लीमेंट होता है एसी में कि जो एसी की जो गैस होती है, ठीक है, जब तक उसमें लीकेज नहीं होगी, जब तक उसमें पंचर नहीं होगा तो गैस निकलेगी नहीं। ये चीज़ आप जान लीजिए। ठीक है, कि जो ये बताते हैं कि गैस लीकेज, तो गैस लीकेज ठीक है, गैस लीकेज हो गई तो आपके पास जो भी मिस्त्री आए ठीक करने के लिए, गैस डालने के लिए, भाई पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आप उसका जो फाइंड आउट करो कि जो लीकेज है, जो पंचर हुआ है, वो आपका इंडोर में हुआ है, ठीक है, इंडोर में हुआ है, या फिर इंडोर से आउटडोर में जो पाइप गई उसमें हुआ है, या फिर आपका जो है जो आउटडोर है उसमें हुआ है। क्योंकि इसके अंदर जो इंडोर होता है दोस्तों, इसमें जो कोयल्स होती हैं, कूलिंग कोयल्स होती हैं, जिसको इवेपोरेटर बोलते हैं, ठीक है, इसके अंदर भी जो है कॉपर की जो कोयल्स घूमी होती है, हो सकता है कि उसके अंदर लीकेज हो, ठीक है, या फिर आपकी जो यहाँ से और ऊपर तक जो पाइप गई है आउटडोर तक, उसमें कहीं ना कहीं लीकेज हो, या फिर आपका हो सकता है कि जो आउटडोर है उसमें जो कोयल्स है, कंडेंसर है, उसमें कहीं ना कहीं लीकेज हो। वैसे जो बेसिकली दोस्तों जो है मतलब कि स्प्लिट एसी में जो चांसेस होते हैं, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में वीडियो में बताया था, जो चांसेस होते हैं गैस लीकेज के, वो दो जगह पे ज़्यादा होते हैं। जैसे कि आपका जो ये जहाँ से आपका जो इंडोर होता है, इंडोर में जो अपना इंडोर की जो आपकी जो पाइप होती है और जिसमें आपका जो ये पाइप जोड़ के हम ऊपर तक लेके जाते हैं आउटडोर तक, ठीक है, जो उसको हम फ्लेयर बोलते हैं। तो फ्लेयर जो है जो बीच में दोनों को कनेक्ट करते हैं, जोड़ते हैं, तो वहाँ पे चांसेस होते हैं अगर आपका बीच में कहीं जॉइंट नहीं है तो, ठीक है, अगर आपका बीच में जॉइंट नहीं है तो बता रहा हूँ, तो दो जगह के दो पॉइंट होते हैं जहाँ पे आपके जो है गैस लीकेज के चांसेस ज़्यादा होते हैं। एक तो ये यहाँ पे इंडोर में जो फ्लेयर है और एक जो आउटडोर में, ऊपर वाला मैं आपको अभी दिखा दूंगा, ठीक है। तो इंडोर में जो है आपका जो फ्लेयर है इसके नीचे होता है, इंडोर के नीचे, तो वहाँ पे जो है आपको जब भी आप इंस्टॉल करा, नया लगवाओ या पुराना लगाओ, जैसे भी करो, तो जब भी आप अपने घर में एसी में गैस डलवाओ तो आपको उस स्थान पे जो है अच्छे से जो है मतलब कि बबल्स वगैरह लगा के उस पर कि उसमें झाग वगैरह लगा के कि वहाँ से कहीं से गैस लीकेज तो नहीं हो रही है, ये चीज़ आपको जो है प्रॉपर चेक करनी है, ठीक है। और दूसरा, और अगर आपने यहाँ पे जो इंडोर है यहाँ पे अच्छे से चेक कर लिया है कि जो आपका फ्लेयर नट है यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यहाँ तो आपने बिल्कुल अच्छे से चेक करना है बबल्स वगैरह से अपनी आंखों से, ठीक है, भाई मेरे को एक चेक करा दे, क्योंकि इंस्टॉल करने वाला इंस्टॉल करके चला जाएगा, पैसे लेके चला जाएगा, फिर आप बार बार उसको बार बार जो उसको फ़ोन करते रहोगे, परेशान होते रहोगे। तो भाई एक घंटा जब वो एक दो घंटा इंस्टॉल कर रहा है तो आप खड़े होके, ये कुछ टेक्निकल बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है, तो आप जहाँ जहाँ पे उसके जॉइंट्स है उसको बोलो कि भाई मेरे को एक बार जो है आप पानी का अगर ऐसा कुछ है उसके पास जो हमें पानी में चेक करा सकता है, या फिर बबल वगैरह जो है वो झाग बना के जो उसके ऊपर जो है मतलब कि चारों तरफ लगा के दिखाता है, अगर वो होगा तो बबल्स निकलेंगे उसमें से, ठीक है, अगर लीकेज नहीं होगा तो फिर वो ऐसा कुछ नहीं होगा, बिल्कुल सेम रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको फुल फास्ट यहाँ पे चेक करना है। और यहाँ से निकलने के बाद जो पाइप है आपकी जो ऊपर जाती है इंडोर में, अगर बीच में कोई ज्वाइंट नहीं है, ठीक है, तो आपको सिर्फ सीधा फिर जाके जो छत पे जो आपका जो इंडोर आउटडोर होता है वहाँ पे आपको जो है चेक करना है, ठीक है।
और दूसरा जो है आपका जो नीचे से जो इंडोर से जो पाइप आई है आपकी, ठीक है, वो जो अपना यहाँ पे आउटडोर में जो कनेक्ट होती है, ठीक है, यहाँ पे फ्लेयर बनते हैं, अभी यहाँ पे नट लगा रखा है, ठीक है, तो अभी आपको मैं नहीं दिखा सकता। तो दूसरा यहाँ पे बनता है इसका जॉइंट, तो यहाँ पे आपको अच्छे से जिस टाइम भी आप गैस डलवाएं तो वहाँ पे अच्छे से बबल वगैरह डाल के तो फोम लगा के तो अच्छे से चेक करना है कि भी यहाँ से तो गैस लीकेज नहीं है, ठीक है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमें जो है लीकेज का पता लगाने में बड़ी दिक्कत होती है। तो जैसे आपका जो फ्लेयर नट होता है ना, तो आपका इंडोर में जो फ्लेयर होता है वहाँ पे लीकेज होती है ना आउटडोर में होती है। तो हमें क्या है पर्टिकुलर, जैसे भी हमारे तीन पार्ट्स होते हैं, आपका इंडोर, जैसे आपका जो इंडोर हो गया, इंडोर में आप चेक करोगे, इंडोर का बिल्कुल आप अलग कर लोगे, ठीक है, उसको आप जो है उसको चेक करवाना है अच्छे से, उसमें प्रेशर वगैरह डाल के देखेगा जो भी मिस्त्री होगा कि भी सेपरेट उसको आप चेक करो कहीं उसके अंदर दिक्कत है, ठीक है। इनकेस आपका दोनों जगह पे यहाँ पे नहीं मिलता और बीच में आपको कोई जॉइंट नहीं है, जो है आपका जॉइंट नहीं है, तो फिर आप जो है इंडोर को अलग से चेक कराओगे कि इंडोर में प्रेशर डाल के देखेगा, ठीक है। इंडोर आपका ओके है तो फिर आप जो है आउटडोर को चेक कराओगे, आउटडोर में भी अलग से प्रेशर डाल के देखेगा, ठीक है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। Then आपका जो है बीच में रह गई आपकी पाइप, तो फिर आप मान के चलिए दोस्तों कि आपकी जो पाइप है कहीं ना कहीं उसमें ही आपका दिक्कत है, ठीक है। फिर आप अपना पाइप के हिसाब से जहाँ से भी, वैसे तो बेसिकली जो होता है लीकेज होती है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि लीकेज जहाँ भी होगी आपका, अगर फ्लेयर हो या इन अंदर, अंदर की तरफ है या फिर आउटडोर की तरफ है, तो वहाँ से ना ऑयल आपको निकला मिलेगा, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी पहचान है, अगर आपके एसी में लीकेज है तो जो है मतलब कि एसी में उस पार्टिकुलर आपकी पाइप के पास ऑयल आपको मिलेगा। अगर आपको ऑयल मिल जाता है तो आप मान के चलिए कि आपकी जो लीकेज है आपको मिल गई है। अगर आपको ऑयल नहीं मिलता, बिल्कुल माइनर है, तो फिर आपका सेपरेट सेपरेट आपको चेक करवाना पड़ेगा, ठीक है। सेपरेट बेसिकली यही कि जैसे आपको इंडोर, आउटडोर और पाइप तीनों को अलग अलग करके चेक कराना पड़ेगा। पर्टिकुलर उसका तरीका भी यही है कि अगर उसके पास अच्छे से अच्छा मतलब कि सारा सामान वगैरह है, तो जैसे आप पंचर होता है बाइक में, उसमें लगाते हैं साइकिल में पंचर, तो जैसे आपकी जो ट्यूब होती है उसको पानी में डुबो के रखता है तो उसमें फिर हवा भरता है, तो अगर उसमें जो लीकेज है तो वो क्या है, जहाँ से लीकेज है तो बबल्स आपको निकले, तो सेम इसका भी वही तरीका, उनके पास ऐसे वो होते हैं मिस्त्री के पास। तो ये चीज़ें हैं कि मैं वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था बेसिकली कि चार बार पांच बार आप एसी में गैस डलवाते हो, उसके बावजूद ये दिक्कत आती है, पैसे भी लगते हैं आपके। तो भाई आप एसी में गैस डलवाने से पहले जिस भी मिस्त्री को आप बुलाओ कि भाई एसी में गैस निकली है तो उसका कोई ना कोई कारण है, ठीक है। सबसे पहले आप जो है पता लगाओ कि आपकी जो है कहाँ से किस वजह से लीकेज हुई है। अगर आपको लीकेज मिलती है उसके बावजूद ही आपको जो है एसी में गैस डलवानी है, नहीं तो आपको गैस नहीं डलवानी है, तो नहीं तो आप फिर आपको गैस डलवाते रहो, गैस निकलेगी, गैस डलवाते रहो, गैस निकलेगी, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, आपके पैसे पैसे लगते रहेंगे, ठीक है। आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पर जरूर। Thanks for watching, धन्यवाद।